तो Brilliant Knowledge के यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हमारे सामने क्या क्वेश्चन है, आइए इसको देख लेते हैं। उससे पहले चैनल में नया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो देखिए क्वेश्चन है, बहादुर के नाम से दिल शब्द क्यों उड़ा दिया गया, vichar kre। यहां आगे करें होगा vichar kre, यानी हमें यह विचार करना है कि लेखक के घर में जो नौकर आया था, क्या आया था? नौकर आया था, उसका नाम पहले था दिल बहादुर। क्या नाम था? दिल बहादुर। और लेखक की जो पत्नी थी, पत्नी, पत्नी ने बहादुर के नाम के आगे से इस दिल शब्द को हटा दिया। अब लेखक की बीबी, लेखक और लेखक के घर के जो और सदस्य थे, सब नौकर को बहादुर कहने लगा। तो हमें यही बात को उत्तर में बताना है कि बहादुर, दिल बहादुर के नाम के आगे जो दिल शब्द था उसको क्यों हटाया। देखिए इसके कई मायने हो सकते हैं, फिर भी क्या है इसका उत्तर में समझिए। देखिए लेखक के घर में आए नौकर से प्रथम बार, पहला बार नाम पूछने पर उसने, मतलब लेखक ने अपना नाम दिल बहादुर बताया। यानी लेखक के घर में जो नौकर आया उसका नाम पूछा तो प्रथम बार उसने अपना नाम क्या बताया? दिल बहादुर बताया। अब आगे देखिए, अब आगे देखिए कि बहादुर के नाम के आगे से दिल को क्यों हटाया गया है। वैसे बहादुर से दिल शब्द को हटाने के कई मायने निकाल सकते हैं। हाँ, ये जो बहादुर के सामने जो दिल शब्द को निकाल दिया है, अब उसको जो बहादुर कहते हैं, इसके कई मायने निकाल सकते हैं, कई मीनिंग निकाल सकते हैं। लेकिन हमें ये लगता है कि संभवतः लेखक की पत्नी ने बोलने और संबोधन की सहूलियत को ध्यान में रखकर, किसको, अब बहादुर को पुकारना है तो दिल बहादुर बहुत बड़ा नाम हो जाता है, तो इसलिए दिल शब्द को हटा दिया। अब उसका नाम क्या रहा? बहादुर। तो पुकारने में भी सहूलियत लग-, लगने लगा लेखक की बीवी को, तो वही सहूलियत को ध्यान में रखकर बहादुर के नाम से दिल शब्द को उड़ा दिया गया, हटा दिया गया।